हाँ, एक नई हवा चली, महक रही गली गली।
एक नई हवा चली, महक रही गली गली।
अब मौसम भी बदल गया, वक्त पुराना निकल गया।
अब मौसम भी बदल गया, वक्त पुराना निकल गया।
हमको अब उड़ जाना है, अंबर पर छा जाना है।
हमको अब उड़ जाना है, अंबर पर छा जाना है।
हौसले अपने आज बड़े हैं, लेंगे नई उड़ान।
EK_Nayi_Udaan, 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 EK_Nayi_Udaan।
अरे अजय, नमस्ते, आओ आओ अंदर आओ।
नमस्ते दीदी।
बैठो जी। दीदी, बुआ जी कहाँ हैं?
वो अपने कमरे में है अंदर।
अच्छा, और आप आज बुटीक में काम नहीं कर रही?
नहीं, बस मन नहीं है। अजय, तुम चाय तो पियोगे ना?
नहीं रहने दीजिए दीदी, चाय का मूड नहीं है, पानी पी लूंगा।
ठीक है, मैं ले आती हूँ।
जी।
दीदी का मूड मेरी वजह से खराब है।
कोई बात नहीं, शायद हमारी बात सुनकर ठीक हो जाए। Thank you दी। दीदी आप बैठिए, हमें आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है।
बोलो।
दीदी आप चाहते हो ना कि प्रीति अभी आगे और पढ़े?
चाहती तो हूँ, पर जिसे पढ़ना चाहिए उसे भी तो तैयार होना चाहिए।
दीदी की इस बात का जवाब अगर तुम दोगी तो बेहतर रहेगा।
दीदी, मैं पढ़ने के लिए तैयार हूँ।
सच प्रीति, तू आगे और पढ़ेगी?
हाँ दीदी, लेकिन इस साल मैं अभी ड्रॉप करूँगी।
क्यों?
क्योंकि दीदी हमारे दिमाग में एक प्लान है।
मतलब?
स्टार्टअप, मतलब अपना खुद का बिजनेस।
बिजनेस स्टार्ट करने के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है, जो ना तुम्हारे पास है ना हमारे पास। ये बात तुम भी अच्छे से जानते हो, इसलिए ऐसे पहेलियों में बातें मत करो। सीधे सीधे बोलो, तुम दोनों के दिमाग में चल क्या रहा है?
अरे दीदी, अजय के बोलने का मतलब ये है कि बिजनेस तो हमारे पास पहले से ही है, बस उसे एक नया रूप देके हमें उसे स्टार्टअप करने की ज़रूरत है।
हमारे पास पहले से बिजनेस है? कौन सा बिजनेस?
अपना बुटीक?
अपना बुटीक, वो छोटे से कपड़े की दुकान।
हाँ दीदी, अगर हम कोशिश करें और चाहें तो हमारी वही छोटी सी कपड़ों की दुकान एक दिन एक बड़ा शोरूम बन सकती है और शायद एक दिन एक बड़ी इंडस्ट्री भी।
क्या बच्चों जैसी बातें कर रहे हो अजय, ये कैसे हो सकता है?
सब कुछ हो सकता है दीदी, जमाना मार्केटिंग का है। अगर हम अपनी दुकान को एक ब्रांडेड नाम दे दें और आपके डिजाइनर कपड़ों को इस तरह से मार्केट में प्रेजेंट करें जैसे देखने वाला किसी और के कपड़े लेना ही भूल जाए, तो जो मैंने कहा सब हो सकता है।
वेरी नाइस आइडिया अजय, तुम दोनों के दिमाग में आइडिया कैसे आया? आज तक मेरे दिमाग में तो आया नहीं।
अरे मेरी प्यारी सी बहन, तुम्हारा सारा दिमाग तो मेरी और पापा की जिम्मेदारियों को उठाने में लगा हुआ था, नहीं तो मुझे नहीं पता क्या मेरी दीदी कितनी टैलेंटेड है।
लेकिन अजय, इसे स्टार्ट करने के लिए मैन पावर लगेगी, पैसे लगेंगे, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ लगेंगी, वो सब हम कैसे करेंगे?
वो सब छोड़िए दीदी, पहले आप ये बताइए कि क्या आप रेडी हैं?
Yes, of course I am ready.
तो फिर समझिए कल से हमारा काम शुरू। हम सब ये काम मिलकर करेंगे। सबसे पहले एक ब्रांड नेम सोचेंगे, उसे रजिस्टर करवाएंगे, फिर पैसे और मैन पावर का इंतजाम करना होगा और बस हमारा स्टार्टअप शुरू।
Okay done.
तो ठीक है दी, मैं चलता हूँ, शाम हो रही है, घर जाकर विजय भैया को भी मनाना है हमारी टीम ज्वाइन करने के लिए। हमारी अगली मीटिंग शायद कल हो। ठीक है, बाय दी।
ठीक है जी, बाय।
Bye Ajay.
Bye.
दीदी, अब लेंगे हम EK_Nayi_Udaan.
अरे मुन्नी, तूने खाया नहीं अभी तक? जल्दी जल्दी खा ले विजय, एक रोटी और ले।
नहीं मम्मी, बस हो गया।
अरे ले ले बेटा।
बहुत है,
अजय नहीं आया अभी तक बेटा?
आ रहा होगा।
आ रहा होगा। अरे आ गया बेटा, खाना लगा दूं तेरा?
हाँ एक मिनट माँ, फोन आ रहा है। हाँ विकास बोल। अरे नहीं यार, हम दोनों को कुछ काम आ गया था। हाँ <laughs> तेरा सही है, तूने आज फिर अंकल को लपेट लिया। अरे ऐसा नहीं है यार, अंकल बस बातें थोड़ी ज्यादा छोड़ते हैं, पर दिल के काफी अच्छे हैं। <laughs> अच्छा सुन, कल शाम को जरूर मिलियो, तुझसे एक खास बात करनी है। अरे वो बात नहीं है यार, फ्यूचर को रिलेटेड बात है, इंपॉर्टेंट है। कल मिलियो जरूर। हाँ चल ठीक है, ध्यान रख। Okay bye. चल
अब लगा दूं खाना?
मैं बाद में खाऊंगा माँ। अब भैया आपका खाना हो गया?
हाँ हाँ बोल, कुछ काम था क्या?
हाँ भैया, एक इंपॉर्टेंट बात करनी थी, चलो कमरे में चलकर बात करते हैं।
चल ठीक है।
आ जाओ, आते हैं माँ।
हाँ बोल, क्या बोल रहा था?
हाँ भैया, वो आज मुझे और प्रीति को हमारे स्कूल के इकोनॉमिक्स के टीचर हैं संजय रावत जी, वो मिले थे।
तो फिर
अब तो जब उन्हें हमारे आगे ना पढ़ पाने की वजह के बारे में पता चला तो उन्होंने हमें एक एडवाइस दी।
क्या
उन्होंने कहा कि हम अपना खुद का स्टार्टअप क्यों नहीं शुरू करते,
मतलब?
मतलब खुद का बिजनेस।
तो तुमने ये नहीं बताया जब हमारे पास पढ़ने के लिए पैसे नहीं है तो खुद का बिजनेस कहाँ से शुरू करेंगे?
अरे भैया, उनकी वही बात तो हमें इतनी अच्छी लगी जिसने हमें बिजनेस स्टार्ट करने के लिए एकदम इनकरेज कर दिया।
कौन सी बात?
उन्होंने कहा कि जरूरी नहीं है कि बिजनेस शुरू करने के लिए तुम्हें लाखों करोड़ों रुपए की जरूरत हो, बिजनेस तो कम पैसों में भी शुरू किया जा सकता है।
तो फिर ये भी तो बताया होगा कैसे?
हाँ बताया ना, कहा कि ऐसे वक्त में एक बार को रिश्तेदार काम नहीं आते, लेकिन कुछ दोस्त होते हैं जो साथ निभा देते हैं।
अच्छा, तो अभी विकास का फ़ोन आया था इसीलिए?
नहीं, अभी तो ऐसे ही आया था, लेकिन कल शाम को मैं उससे इस बारे में बात करूंगा।
अच्छा, तो ये तो बताओ कि बिजनेस किस चीज़ का करने का प्लान है?
गारमेंट्स का भैया, वो प्रीति है ना, उसकी बहन है सोनाक्षी दी, वो एक फैशन डिजाइनर है, उनका अपना बुटीक भी है। हम उसी को अपना ब्रांड बनाएंगे। उनसे बात हो गई है, वो लोग तैयार हैं। बस अब आप भी तैयार हो जाइए।
मतलब मैं तैयार हो जाऊं किस लिए?
अब भैया ये काम हम सब साथ मिलकर करेंगे। काम भले ही छोटे स्तर का है लेकिन मैन पावर तो लगती है ना। तो क्या आप इस काम में हमारे साथ चलने को तैयार होंगे?
अबे तेरे साथ तो मैं जलती हुई आग पे चलने के लिए तैयार हूँ पागल।
पक्का भैया? डील डील।
पक्का।
तो भैया कल से होगी हमारी एक नई शुरुआत।
मुन्नी, खाना खा लिया तूने?
हाँ माँ, खा लिया।
तू फिर लग गई ना फोन में। अरे बेटा, थोड़ा पढ़ाई में भी ध्यान दिया कर, ठीक है?
सुमित्रा।
अरे आ गए आप?
हाँ।
आज तो बड़ी जल्दी आ गए। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी?
अरे तबीयत ठीक है, क्या हुआ तबीयत को? और वो तेरे लाडले नहीं दिखाई दे रहे हैं, कहाँ गए आज?
अपने कमरे में है।
अच्छा है, कम से कम घर में शांति तो है। एक काम करो, चाय मेरे कमरे में लेके आना, लाला जी का कुछ काम करना है। बेटा मुन्नी, एक गिलास पानी लाओ मेरे लिए।
जी पापा।
चल मुन्नी, पापा के लिए पानी ले जा, मैं चाय बनाती हूँ।
ये लो पापा पानी। पापा एक बात बताऊं?
हाँ बता बेटा।
अजय भैया ना सुबह के निकले हुए और अभी आया आपके आने से पहले।
और अब करेगा ही क्या, काम तो है नहीं, सारा दिन मटर गश्ती करेगा बस।
पापा पापा एक और बात बताऊं?
हाँ बता।
अजय भैया ने ना आते ही विजय भैया से बोला कि कुछ इम्पोर्टेंट बात करनी है। फिर वो दोनों कमरे में चले गए और दरवाजा बंद कर लिया।
फिर क्या हुआ?
फिर पता नहीं।
अरे जब पता नहीं तो फिर क्या खबर सुना रही है तू? चल जा, जाकर सो।
सुनो जी, ये लो चाय पी लो। अच्छा आप चाय पियो।
पापा मुझे भी सोने जाना है।
हाँ चलो।
मुन्नी बैग पैक हो गया? ये ले दूध पी ले।
मुझे स्कूल कौन छोड़ेगा आज?
पापा दुकान जा रहे हैं, वही छोड़ते हुए जाएंगे। जल्दी कर ले बेटा।
मुन्नी तैयार हो गई बेटा?
हाँ पापा, दूध पी लूं बस।
जल्दी पी ले बेटा, मुझे आज जल्दी दुकान जाना है।
ये लो जी टिफिन ले लो।
ठीक है। अरे ये क्या था?
ये क्या था मतलब? पैर छू के गए और क्या था?
मगर आज से पहले तो कभी नहीं छुए।
तो आज छू लिए तो क्या हो गया?
कुछ तो बात है, तुम्हें पता होगा ये बच्चे सुबह तैयार होके कहाँ गए आज?
हे भगवान, आपके शक की दिमाग में ना कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। अरे गए होंगे दोनों अपने किसी काम से। अब हर बात के लिए मुझे बता के तो जाएंगे नहीं। हो गया तेरा? ले गिलास दे, चल जल्दी कर।
कुछ तो गड़बड़ है इस घर में, इन माँ बेटों के बीच कुछ ना कुछ तो चल रहा है। रात को जरूर कोई ना कोई खिचड़ी पकी होगी जो ये लोग मुझे नहीं बता रहे हैं।
चलो पापा, देर हो रही है।
हाँ बेटा चलो।
हाँ तो अजय और प्रीति, अपना स्टार्टअप शुरू करने का इरादा तो हमने कर दिया है। अब तुम लोग ये बताओ कि इसकी शुरुआत कैसे करें?
दी सबसे पहले तो हमें अपनी कंपनी का नाम रजिस्टर करवाना पड़ेगा।
पर नाम तो हमारे पास पहले से है ना, तांती बुटीक।
हाँ, लेकिन उसमें से बुटीक हटाना पड़ेगा। अकेला तांती काफी अट्रैक्टिव है।
हाँ वैसे भी जब हम कंपनी शुरू करने जा रहे हैं तो बुटीक उसके साथ सही इंप्रेशन डालेगा भी नहीं।
सही कह रहे हो विजय, साथ ही में हमें एक पार्टनरशिप डीड भी करनी चाहिए। क्यों प्रीति?
हाँ ऑफ कोर्स, जब पार्टनरशिप में काम करने जा ही रहे हैं तो डीड तो बनवानी ही पड़ेगी ना।
अच्छा, सबसे पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं, मार्केटिंग और फंडिंग का सारा इंतजाम मैं और प्रीति करेंगे। मैनेजमेंट भैया आपका डिपार्टमेंट होगा और दी आपका पूरा ध्यान सिर्फ डिजाइनिंग वर्क पर रहेगा।
लेकिन अजय, सबसे पहले हमें ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि इनिशियल स्टेज पे हमारा कितना पैसा लगने वाला है।
देखो, शुरुआत में हमें पार्टनरशिप डीड और रजिस्ट्रेशन के लिए पैसा चाहिए होगा जो कि 8 से 10 हज़ार के लगभग आएगा।
और फिर हमें सैम्पलिंग के लिए कपड़ा भी खरीदना होगा, वो भी अच्छी क्वालिटी का, और फिर स्टेशनरी बनवानी होगी, उस पर भी खर्चा आएगा।
लेकिन पहले हम ये तो डिसाइड करें कि हमें किस प्रकार के गारमेंट से अपनी शुरुआत करनी है, तभी तो समझ पाएंगे कि कितना खर्चा आएगा।
तो मेरे ख्याल से अगर हम लेडीज़ गारमेंट से शुरू करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
लेडीज़ गारमेंट क्यों? किड्स गारमेंट या जेंट्स गारमेंट क्यों नहीं?
वो इसलिए अजय, क्योंकि जब शोरूम में कपड़ा लगता है ना तो सबसे पहले लेडीज़ की नज़र उस पर पड़ती है और जेंट्स से ज़्यादा लेडीज़ उसकी तरफ आकर्षित होती है।
और एक साइकोलॉजी ये भी है, क्योंकि जब पुरुष कपड़े और गहने खरीदता है तो उस पर खर्च करने से पहले 100 बार सोचता है। <laughs>
ओके, तो तय हुआ हम शुरुआत लेडीज़ गारमेंट से करेंगे, लेकिन इसके लिए शुरू में हमें कम से कम 5 से 6 अलग अलग सैंपल्स चाहिए होंगे। तो दी, सैंपल्स का टोटल खर्चा कितना आ जाएगा?
I think अगर हम अच्छी क्वालिटी का कपड़ा यूज़ करते हैं तो लगभग 10,000 तो मान के चलो।
तो मोटा मोटा मान लेते हैं रजिस्ट्रेशन और सैंपल्स का कुछ 20-1 हज़ार खर्चा होगा।
हाँ, इतना तो आ ही जाएगा।
ठीक है, तो चलो अब डिसाइड करते हैं कि मार्केटिंग किस एरिया में करनी है।
यार अजय, मेरे हिसाब से अगर हम 25 किलोमीटर के एरिया को टारगेट करें और उसे दो जोन में बांट ले, ईस्ट और वेस्ट में। ईस्ट को मैं कवर कर लूँगी और वेस्ट को तुम।
हाँ, ये ठीक रहेगा, लेकिन यार इसके लिए हमें एक व्हीकल की ज़रूरत तो पड़ेगी। अब साइकिल पर जाएंगे तो इम्प्रेशन ठीक थोड़ी पड़ेगा।
यार बात तो तेरी सही है, पर अपने विकास और संजना किस काम आएंगे? तू विकास की गाड़ी ले लेना और मैं संजना की।
अब मतलब पैसे भी उनके और गाड़ी भी उनकी, ज़्यादा ही एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हम उन लोगों से।
यार अब जब दोस्ती की है तो निभानी तो पड़ेगी।
तो ठीक है, आज की मीटिंग यहीं ख़त्म करते हैं क्योंकि हम दोनों को भी निकलना पड़ेगा। विकास को मैंने बुला लिया है, संजना को बुला लेंगे, उससे गाड़ी और पैसों की बातें तय कर लेंगे। ठीक है, तो चलें मैडम।
शुभ काम में देरी कैसी?
और मैं भी चलता हूँ, अब मिलते हैं अगली मीटिंग में।
ठीक है दीदी, बाय।
बाय।
अरे आगे
और भाई
कैसा है? अरे ये क्या,
वही थे।
क्या
मुझे लगा था फोर व्हीलर पे आएंगे आज। <laughs> कैसा है मेरे भाई?
हेलो।
मैडम कैसी हैं आप?
बढ़िया बढ़िया।
टॉपर,
आइए आइए बैठिए,
हेलो।
आइए बैठिए। आंटी पहले वाला ऑर्डर 4 मैगी, वही खाओगे ना?
अरे यार बहुत भूख लग रही है वैसे भी।
क्या बात है, बड़े पैसे आ गए तेरे पे लग रहा है।
नहीं यार, मैं तो सिर्फ ऑर्डर करूंगा, पैसे तो तूने ही देने हैं।
देख रहे हो ऐसे।
पार्टी भी तो देनी है फोर व्हीलर की। तो यार दिल तोड़ दिया यार तूने।
काफी Fast service करवाए
Thank you aunty.
हमें लगा लॉन्ग ड्राइव पे जाएंगे आज, पर चलो क्या कर सकते हैं।
भाई अजय, पहले तो तुझे और प्रीति को बहुत बधाई कि तुम दोनों अपना नया स्टार्टअप शुरू करने जा रहे हो। और अब एक बात बता कि मुझे और संजना को इतना अर्जेंटली यहाँ क्यों बुलाया?
Thank you विकास। अब स्टार्टअप तो हमने शुरू कर दिया है, लेकिन यार हमें तुम दोनों की मदद की ज़रूरत पड़ेगी।
कैसी मदद? खुल के बोल जरा।
अब देख भाई, हम दोनों के परिवार की हालत तो तुम दोनों से छुपी नहीं है। हमारी फाइनेंशियल कंडीशन क्या है तुम दोनों जानते हो। फंड्स तो है नहीं हमारे पास, लेकिन बिजनेस शुरू करने का पूरा इरादा कर लिया है हमने।
तुम दोनों चाहते क्या हो?
यार संजना, इनिशियल स्टेज पे ना हमें कुछ पैसों की जरूरत आन पड़ी है।
तो ऐसे सवालिया नज़रों से क्या देख रही है? अब तुम दोनों हमारे बेस्ट फ्रेंड्स हो और अमीर भी हो, थोड़ी पैसों की मदद करनी तो बनती है ना।
यार हंस क्यों रहे हो? यार तुम्हें मदद करनी है तो करो, एटलीस्ट हंसो तो मत ऐसे।
तू बुरा मान गई लगता है।
यार तो हंस क्यों रहे हो?
हम हंस इसलिए रहे थे कि या तो तुम हमें बेस्ट फ्रेंड मत कहा करो, और अगर बेस्ट फ्रेंड कहते हो तो मदद क्यों मांगनी? हक से बोलो, मना किसने करा है?
तुम दोनों ने तो डरा ही दिया था, हमें लगा कहीं मांगते ही मना ना कर दो।
क्यों? अरे बताओ तुम्हें कितने पैसों की जरूरत है?
कंपनी रजिस्ट्रेशन और सैम्पलिंग के कपड़ों का हिसाब जो हमने लगाया है वो करीब 20,000 के आसपास बैठता है।
बस इतने तो संजना अकेले दे देगी भाई, शहर के नामे हलवाई की बेटी जो है।
क्यों बे, मैं अकेली क्यों? तू भी तो अमीर दूधिया का बेटा है। 10,000 तू दे, 10,000 मैं दूंगी।
अच्छा ठीक है, 10,000 मैं भी देने के लिए तैयार हूँ।
यार संजना यार, मुझे तेरी स्कूटी की भी जरूरत पड़ेगी।
हाँ और विकास, मुझे तेरी गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी।
मतलब हमें पैदल ही कहीं आना जाना पड़ेगा?
अबे यार समझा कर, अब हम साइकिल पर मार्केटिंग शुरू कर देंगे तो हमारा इंप्रेशन पहले दिन से ख़राब नहीं पड़ने लगेगा और कोई बड़े शोरूम वाला हमारा ऑर्डर भी नहीं लेगा, फिर पटरियों पर कपड़े बेचने पड़ेंगे।
ठीक है यार, ले लेना मेरी स्कूटी भी तुम दोनों।
और विकास वैसे तुझे क्या प्रॉब्लम होनी चाहिए? अंकल ने तुझे फोर व्हीलर लेके तो दिया है।
फोर व्हीलर तो ऐसे कह रहा है जैसे कार दिलाई है, टेम्पो है वो।
देख इसके हिसाब से मैं देख रही। लाला जी नमस्ते।
नमस्ते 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 नमस्ते। क्या हाल है प्रीति, कैसी हो? सोनाक्षी जी नमस्ते, कैसी हो?
सब ठीक लाला जी।
भगवान भला करे मेरा। सुना है कि तुम दोनों ने मिलकर कोई नया स्टार्टअप शुरू किया है?
जी लाला जी, वो घर के हालात कुछ ठीक नहीं है और प्रीति का भी भविष्य देखना है।
ओ, प्रीति का भविष्य देखना है। अरे ऐसा ना हो भाई कि प्रीति का भविष्य बनाते बनाते तुम हमारा भविष्य खराब कर दो। वैसे एक बात बताओ, हमारे पैसे देने के लिए तुम्हारे पास पैसे नहीं है, तारीख पे तारीख देती रहती हो, लेकिन ये स्टार्टअप करने के लिए कहां से पैसा आ गया है? कहां से आ रहा है इतना पैसा है? क्या राज है इसमें?
लाला जी अपनी हद में रहिए।
अभी तुमने लाला की हद देखी कहाँ है? जिस दिन हद देख लोगी ना,
लाला जी,
लाला से ऊंची आवाज में बात नहीं करते, समझ रही हो ना? और खासकर वो लोग जिन्होंने लाला से कर्जा ले रखा हो, आवाज नीची करो।
लाला जी चुका देंगे हम आपका कर्ज।
तो फिर बोली बीच में, हाँ? सोनाक्षी से समझा ले कि लाला से किस तरीके से बात करते हैं। तो अगर लाला अपनी पर आ गया ना तो दिन में ना तारा दिखा देगा।
क्या तारे दिखाओगे? दिखाओ, दिखाओ ना।
बस कर प्रीति, बस कर। लाला जी, हम किसी तरह अपने हालातों से लड़ रहे हैं, शायद किस्मत में यही लिखा है। मैं आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना करती हूँ, प्लीज़ हम पे थोड़ा रहम खाइए।
कर देंगे थोड़ा रहम, हैं? लेकिन मुझे मेरा पैसा जल्दी वापस चाहिए, है ना? नहीं तो लाला से बुरा कोई नहीं होगा। हाँ?
देखो अजय, प्रीति, ऐसे टेंशन में बैठे रहने से कुछ नहीं होने वाला। ये बात तो हम पहले से जानते थे ना कि जब ऑर्डर आएगा तो रॉ मटेरियल के लिए हमें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी ही।
लेकिन दी, इस बात का किसी आइडिया था कि हमारे डिजाइनर कपड़े पहली बार में ही शोरूम वालों को इतने पसंद आ जाएंगे और वो हमें इतना बड़ा ऑर्डर दे देंगे कि उसकी फंडिंग को लेकर हमारे हाथ पैर फूल जाएंगे।
देखा सोनाक्षी, मैं ना कहती थी भगवान जो कुछ करेंगे अच्छा ही करेंगे। लो चाय पियो।
एक अच्छी खबर है भाई, एक अच्छे फैब्रिकेटर से मेरी बात हो गई है, वो हमारे लिए काम करने के लिए तैयार है।
अरे सबके मुंह क्यों बंद हो गए? खुशी मनाओ, शुरू हो जाओ, बरस गई ना भगवान की कृपा। आप बैठो, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। लो चाय पियो।
अरे क्या हुआ, कोई ऑर्डर मिला कि नहीं?
भैया हमें ऑर्डर तो मिला है, लेकिन हमारे सप्लाई करने की हैसियत से बाहर निकल चुका है।
क्या मतलब?
भैया हम दोनों को ही हमारे हर डिजाइन पर एक एक दर्जन का ऑर्डर मिला है।
अरे इसमें तो फिर इतना मुंह लटका के बैठने की क्या बात है, ये तो हम सब लोगों के लिए एक अच्छी शुरुआत है।
विजय, शुरुआत तो अच्छी है, पर हमें 144 पीस बनाने हैं और हर पीस का अगर हम मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट निकालते हैं तो पर पीस 600 रुपये होता है, और 600 को अगर मैं 144 से मल्टीप्लाई करूँ तो 86,400 रुपये की लागत है। अब सवाल ये खड़ा होता है कि इतने सारे पैसों का इंतज़ाम हम कहाँ से करेंगे?
दी, सिर्फ 86,400 रुपये नहीं, कम से कम 1 लाख रुपए का हमें और इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा ये ऑर्डर क्रेडिट पर जाएगा जिसका रिटर्न नेक्स्ट ऑर्डर की डिलीवरी पर ही हो पाएगा। उसके लिए भी तो प्रोडक्शन कंटिन्यू रखनी पड़ेगी ना।
हाँ, ये तो हमारे लिए सच में परेशानी वाली बात है, लेकिन फ्रेंड्स परेशान होने से कुछ नहीं होने वाला, हमें इसका सॉल्यूशन ढूंढना पड़ेगा।
यार अजय, हम फिर से एक बार विकास और संजना से बात करके देखें क्या?
प्रीति, बात अब 10-20 हज़ार की नहीं है। मुझे नहीं लगता कि वो दोनों इतना इंतजाम कर पाएंगे हमारे लिए।
लेकिन अगर थोड़ा थोड़ा भी हुआ तो विजय और मैं भी ट्राई करेंगे, क्या पता हमारा काम बन जाए।
भैया, कोई है जो हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हेल्प कर सकता है?
कौन?
पापा।
अरे यार, तुम उनसे मदद की उम्मीद कर रहा है? मदद तो दूर, जब उनको पता चलेगा कि हम लोगों ने खुद का बिजनेस शुरू किया है, मदद के बजाय और टेंशन दे देंगे हमें।
पर भैया एक बार बात तो करके देखते हैं। पापा थोक कपड़ा व्यापारी के यहाँ मुनीम है, अगर वहां से हमें कपड़ा उधार मिल जाता है तो हमारी टर्नओवर घूम जाएगी।
I think idea बुरा नहीं है विजय, आखिर है तो तुम्हारे पापा ही। और क्या पता उन्हें ये जानकर खुशी हो कि तुम फाइनली किसी काम में तो लगे और वो हमारी मदद करने को तैयार हो जाएं।
ठीक है, अगर तुम लोगों को ऐसा लगता है तो जहाँ इतनी बार गालियाँ सुन ली है, एक बार और सही।
तो चले भैया, जब तक हम घर पहुंचेंगे पापा भी पहुंच जाएंगे।
हाँ
ठीक है, हम आते हैं।
All the best guys.
Thank you.
Ajay, Vijay, अरे कहाँ हो, सुना नहीं क्या?
अभी आए पापा। हाँ पापा कुछ कह रहे थे क्या?
हाँ, तुम लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है आजकल? रोज सुबह तैयार होके दोनों एक साथ निकल जाते हो, किसी को कुछ बता कर नहीं जाते। कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो तुम दोनों?
पापा, आप चाहते थे ना कि हम दोनों काम करना शुरू कर दें,
हाँ तो
तो हम दोनों ने काम करना शुरू कर दिया है,
कैसा काम?
अपना खुद का बिजनेस,
खुद का बिजनेस? अरे कौन सा बिजनेस?
गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग का।
उसके लिए पैसा कहाँ से आया तुम्हारे पास?
पापा, मैंने और प्रीति ने कंपनी रजिस्टर करवाने और सैंपल के कपड़ों के अरेंजमेंट के लिए कुछ पैसे अपने दोस्तों से उधार लिए थे।
क्या तुम इस बात को जानते हो बरखुरदार कि मैन्युफैक्चरिंग में कितने पैसे की जरूरत पड़ती है? वो पैसे हैं तुम्हारे पास?
जी नहीं पापा।
तो फिर क्या है तुम्हारे पास?
हमारे पास पापा मार्केट से मिला एक अच्छा ऑर्डर है।
कितने का है? उसे बिना पैसों के कैसे पूरा करोगे?
पापा 144 पीस का ऑर्डर है, जिसकी प्रोडक्शन कॉस्ट 86,400 रुपये है और इसका रिफंड हमें अगले ऑर्डर की सप्लाई के बाद मिलेगा।
अच्छा, यानी कि शुरू में ही 2 लाख रुपए की लागत।
पर पापा, आपके पास एक ऐसा आदमी है जो हमारे बिजनेस को आगे बढ़ाने में हमारी मदद कर सकता है।
कौन?
आपका सेठ। अगर आप हमें आगे बढ़ता देखना चाहते हैं तो।
मैं तुम्हारा बाप हूँ और दुनिया का कोई पिता ऐसा नहीं है जो नहीं चाहता कि उसके बच्चे तरक्की करें।
तो फिर पापा आप अपने सेठ से बोलकर हमें कपड़ा उधार क्यों नहीं दिलवा देते? हमारी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी और हमारा आगे बढ़ना भी शुरू हो जाएगा।
बेटा विजय, भले ही मैं उनके एक मुनीम हूँ, मगर हर बिजनेसमैन का काम करने का एक अलग तरीका होता है और एक अलग असूल होता है। कोई भी व्यापारी नई कंपनी को पूरा उधार नहीं देता बेटे। हाँ, अगर तुम 50% का इंतजाम कर लोगे तो बाकी के लिए मैं उनसे बात कर लूंगा।
उसका इंतजाम हम कर लेंगे पापा। आपने इतना कहकर हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ा दिया, अब हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। आप बस अपना आशीर्वाद दीजिए।
हमारा आशीर्वाद तो हमेशा तुम्हारे साथ है बेटे।
Thank you पापा।
अरे बेटा क्या खाएगा?
पापा मैं तो चाउमीन खाऊंगा, आपको तो पता ही है कि मुझको चाउमीन कितनी पसंद है।
बेटा तेरे सोनू अंकल की दुकान है, जो मन करे वो खा।
अबे मुंह क्यों लटका के बैठा है? शुरू शुरू में तो किसी भी काम में दिक्कतें तो आती है ना यार।
और अगर आदमी के इरादे मजबूत हों तो छोटी छोटी दिक्कतों से भी निकल जाता है।
लेकिन यार 1 लाख रुपए का इंतजाम हमें करना है और तुम दोनों जो दे रहे हो वो मिलाकर 50,000 ही हो रहा है, और 50,000 का इंतजाम करना भी बाकी है, वो कहाँ से होगा?
एक मिनट यार, दीदी का फोन है। हाँ दीदी।
प्रीति, वो पापा का फोन आया था।
पापा का फोन? क्यों, पापा ठीक तो हैं?
हाँ वो तो ठीक है, बल्कि उनकी बात सुनकर मैं टेंशन में आ गई हूँ।
क्या कहा पापा ने?
वो बोल रहे हैं कि मम्मी का मंगलसूत्र बेच दो।
मंगलसूत्र बेच देंगे? मगर दीदी वो तो हमारे पास मम्मी की आखिरी निशानी है।
मैंने भी यही कहा पापा से, पर वो कहने लगे कि जब मम्मी ही नहीं रही तो उनका मंगलसूत्र किस काम का, उसे बेचकर जो पैसे आएंगे उसे अपने काम में लगाओ, उसे बेचकर 10-15 हज़ार तो आ ही जाएंगे, और जब तुम कामयाबी की ओर बढ़ोगी तो ये देखकर मम्मी की आत्मा को भी खुशी मिलेगी।
तो आपने क्या सोचा है फिर?
अब मम्मी की आत्मा की खुशी के लिए और पापा की खुशी के लिए हमें ये सब तो करना पड़ेगा।
जैसा तुम ठीक समझो दीदी।
ठीक है।
अजय, पापा मम्मी का मंगलसूत्र बेचने को कह रहे हैं और दीदी भी उनकी खुशी के लिए ये करने को राजी हो गई है।
Your papa is great Preeti. वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमें अपने काम में कामयाबी मिल जाए।
तो इस हिसाब से हो गए 65,000, अब बचे 35,000।
अरे अंकल आइए बैठिए।
ओ भाई कुकड़ू को हाल सुना तू ते तू है की हाल है भाई? हैं आ की हो गया भाई? और ना भाई एक बात बताओ, चारों के चारों आज बड़े उदास दिखाई दे रहे हो, क्या बात है?
नहीं अंकल, बस यूं ही।
आप ठीक कह रहे हैं अंकल, दोनों वाकई में ही परेशान हैं।
और देखो काका जी, मेरे को ना जिंदगी का बहुत तजर्बा है और मैं प्रीति का चेहरा देख के ही समझ गया था कि नहीं तुम्हारे को कोई परेशानी है। वो बात अलग है, लोग मेरे को थोड़ा पकाऊ समझते हैं बस। हाँ, कोई गल नहीं।
अरे नहीं नहीं अंकल, ऐसा नहीं है। इस बात को तो हम भी समझते हैं कि आप जो बातें कहते हैं उसमें दम होता है।
तो बताओ ना भाई, क्या परेशानी है तुम दोनों की?
अंकल, इन्होंने नया स्टार्टअप शुरू किया है।
ओह, यानी कि बिजनेस।
अंकल रेडीमेड गारमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग का है।
ओ वेरी गुड। आगे
अब आगे ये अंकल कि इन्हें पहली बार में ही ऑर्डर तो अच्छा मिल गया है, लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम आ गई।
अच्छा भाई वो क्या?
अंकल 2 लाख का ऑर्डर इन्हें मिला है, लेकिन उसके लिए उसमें 1 लाख का रॉ मटेरियल तो इन्हें मार्केट से क्रेडिट पे मिल जाएगा,
ठीक है,
लेकिन उसके लिए भी 1 लाख का इन्वेस्टमेंट इन्हें अपनी जेब से करना पड़ेगा।
ओ तो ये बात है।
अंकल हम सब ने मिलके 65,000 का इंतज़ाम तो कर लिया है, लेकिन बचे हुए 35,000 की फांस अभी भी इनके गले में अटकी हुई है, और अगर टाइम पर ऑर्डर सप्लाई नहीं हुआ तो अब तक की करी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा।
अच्छा अच्छा, तो ये प्रॉब्लम है। मैं देखो, पहली बात ये है कि तुम जैसे नौजवान जो करियर बनाने की कोशिश में लगे रहते हो ना, उसे देख के मुझे बड़ी खुशी होती है। और दूसरी बात ये है कि जब मैं यहाँ आता हूँ, तुम जैसे लोगों से बातें करता हूँ तो मुझे और खुशी होती है। तो इसलिए ना मुझे <laughs> तुम्हारे अंदर एक अपनापन सा दिखाई देता है। आहो
अंकल यही सेम फीलिंग तो हमारे दिल में भी आपके लिए है, आप भी हमें अपने से लगने लगे हैं।
भाई देखो अजय और प्रीति, भाई तुम्हारी ये जो प्रॉब्लम है ना मैं समझ सकता हूँ, लेकिन बात क्या है ना, मैं रिटायर्ड आदमी हूँ और जो भी मेरे को पेंशन मिलती है ना वो पैसा मैं इधर उधर इन्वेस्ट कर देता हूँ। अब तुम्हारी प्रॉब्लम को देखते हुए मुझे लगता है भाई इनकी परेशानी जो है उसके लिए मुझे मदद करनी चाहिए। हाँ तो don't worry भाई कुकड़ू को, बात है यूँ कि तुम्हारी कंपनी में ना मैं 35,000 रुपये इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हूँ। आओ।
Thank you very much uncle.
<laughs> ना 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 काका जी, thank you से काम नहीं चलेगा भाई। देखो मैं तुम्हारी मदद इसलिए करूंगा भाई ताकि मेरे को भी कुछ रिटर्न मिले। भाई आखिर मेरे को भी तो अपना बुढ़ापा देखना है कि नहीं है।
अंकल आप बेफिक्र रहिए, ये सारी बातें हम ऑन पेपर डिस्कस कर लेंगे।
आओ। हाँ तो कोई गल नहीं, मेरी तरफ से हाँ समझो।
एक मिनट। हाँ,
not a matter. कमाल कितना यार।
हेलो पापा।
हाँ बेटा,
पापा, 1 लाख रुपए का इंतजाम हो गया।
50% का इंतजाम हो गया तो ये समझ लो तुम्हारा काम भी हो गया। मैंने अपने सेठ जी से बात कर ली है, अब तुम आराम से माल उठा सकते हो।
Thank you, thank you so much. अब इस नई उड़ान में हमें आसमान की ऊंचाइयों तक पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता।
ठीक है, कामयाबी हासिल करो मेरे बेटे।
I love you पापा।
ओए कुकड़ू को खुश किया ही तू।
वाओ। हाय सोनाक्षी,
अरे सोनाली, बैठ बैठ।
क्या बात, अब तो तेरे पास फुर्सत भी नहीं है। मैंने फोन किया था और तूने मैसेज ड्रॉप किया, I will call you later.
यार ऐसा नहीं है, मैं क्या करूँ, इतने ऑर्डर मिलने लगे हैं ना, तुझे पता है खाने तक की फुर्सत नहीं मिलती मुझे।
ऐसा तो होना ही था, मुझे पता है तू इतनी टैलेंटेड फैशन डिजाइनर है।
अच्छा ये सब छोड़, तू ये बता चाय तो पिएगी ना?
नहीं यार, मैं मार्केट से कॉफ़ी पी कर आई हूँ।
चलो अच्छा है, वैसे भी बुआ जी घर पे नहीं है, पड़ोस में गई है किसी काम से।
अच्छा बेटे, मेरे साथ फॉर्मेलिटी.
यार समझना, एक सैंपल बनाने को मिला है। I hope you don't mind.
Okay okay, I understand. अच्छा ये बता, तूने उस लाला के पैसे दिए?
बस 2-4 दिन और, जैसे ही पैसे आते हैं ना फेंक के मारूंगी उसके मुंह पे।
लाला जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
और कैसे हो?
बढ़िया, तुम बताओ।
बस हम भी ठीक है आपकी दुआ से। बस थोड़ा सामान लेना था मुझे।
बताओ क्या चाहिए?
हाँ हाँ लिखो लाला जी। 5 रुपए की इमली,
5 रुपए की इमली,
हाँ 5 रुपए का जीरा
5 रुपए का जीरा।
और 5 रुपए का तेज पत्ता।
अरे 5 से ऊपर बढ़ जा। 5 का ये दे दो, 5 का वो दे दो। जितने का सामान लिखवा रहा है ना उतने का तूने मेरी पेन की स्याही खर्च करवा दी है।
हाँ हाँ लिखो लाला जी।
लाला जी
5 रुपए का गुड़।
मैं चल भाग यहाँ से कंगले। ये दे दो वो दे दो, 5 का ये दे दो, 5 का वो दे दो। छोटू इधर आ, इसे डब्बे को भर कर लिया अंदर से, खाली रखा है यहाँ पर।
ठीक है लाला।
और सुनो, ये 5-5 का सामान लेने यहाँ मत आया करो, दूसरी दुकान देख लो अपने लिए कोई। अरे अरे अरे, जय हो जय हो जय हो जय हो। आज तो साक्षात लक्ष्मी हमारे दरवाजे पर आ गई हैं। <laughs>
अरे लाला जी, मेरा सामान मुझे जल्दी दे दो, मुझे जल्दी है।
मैं तुझे किस बात की जल्दी है, हैं? तुझे बुलेट ट्रेन पकड़नी है? भाग जा फौरन यहाँ से, निकल। देखनी है इतनी सेठानी दुकान पर आई है। चल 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 फौरन निकल। अरे बेटी सोनाक्षी, तुम्हें आने की क्या जरूरत थी यहाँ पर? किसी का हाथ खबर भिजवा देती, मैं सारा ऑर्डर घर पहुंचा देता तुम्हारे। <laughs>
नहीं लाला जी, आज मैं आपको ऑर्डर देने नहीं आई, आपके पैसे वापस करने आई हूँ। ये लीजिए आपके 6575 रुपये।
<laughs> अरे इसकी क्या जरूरत थी बेटा, <laughs> पैसा तो हाथ का मैल है। <laughs> आनी जानी माया है, कभी तुम्हारे पास कभी हमारे पास।
सही कह रहे हो लाला जी, पैसे तो हाथ का मैल है, आनी जानी माया है, कभी इधर कभी उधर आती जाती रहती है। पर इंसान का व्यवहार अगर अच्छा हो तो पैसे उसके आगे मायने नहीं रखते।
<laughs> अब तुम तुम्हारा व्यवहार जानती ही हो। <laughs> भगवान भला करे मेरा। और कहो तो पूरी दुकान तुम्हारे घर भिजवा दूं, एक दिन भी तकाजा करने नहीं आऊंगा तुम्हारे पास।
वक्त वक्त की बात है लाला जी, और आपका व्यवहार मैंने अच्छे से देखा है। आपका व्यवहार पैसे देख के रंग बदलता है, इसलिए मुझे माफ करो।
<laughs> और बेटी सोनाक्षी, अगर कहो तो काजू बादाम किशमिश घर पहुंचा दूं। बिजनेस करने लगी हो, दिमाग तो तेज चाहिए ना।
नहीं, हमें जरूरत नहीं।
हाँ? चली गई। अरे भगवान मेरा ही भला करे, इन सब ने तो ले ली EK_Nayi_Udaan.
एक नई हवा चली, महक रही गली गली।
अब मौसम भी बदल गया, वक्त पुराना निकल गया।
हमको अब उड़ जाना है, अंबर पर छा जाना है।
हौसले अपने आज बड़े हैं, लेंगे नई उड़ान।
EK_Nayi_Udaan, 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 एक नई उड़ान।